Hello everyone, I am Jyoti Jha, welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं class 7 की English book The Alien Hand chapter 1 The Tiny Teacher. तो बच्चों, हम लोगों ने बहुत सारे एनिमल्स की लाइफ को देखा है, कैट्स को भी, डॉग को भी, और हमारे पेट्स के लाइफ भी हम देखते हैं। तो हम लोग फ़िश को भी एक्वेरियम में रखते हैं और उसकी लाइफ के बारे में भी हम लोग जानते हैं। तो आपने एक और जीव के बारे में कभी गौर किया है जो बिल्कुल छोटा सा होता है, कॉमन सा होता है और हमारे आसपास हमेरा हमेशा ही रहता है, हमारे घर में या गलियों में, हमारे आस कुछ अगर घर में मीठा गिर जाता है तो वहाँ वो तुरंत ही आ जाता है। तो आपने कभी ऐसा सोचा है? तो वो है एंट, एक छोटा सा चींटी जो कि हमारे घर में रहता है। तो आज हम लोग चींटी के बारे में डीपली जानेंगे। तो आपने कभी गौर किया कि The Tiny Teacher इस चैप्टर का नाम क्यों पड़ा? तो The Tiny Teacher का मतलब हुआ एक छोटा सा शिक्षक। एक इंसान जो होता है, एक इंसान वो चींटियों से कितना कुछ सीखता है, चींटी कितना हार्ड वर्किंग होता है, वो इंसान को भी कुछ सिखा जाता है। तो चलिए इस चैप्टर में हम लोग कुछ सीखने सिखाने की बात करते हैं और इस चैप्टर में बहुत ही ये इंटरेस्टिंग चैप्टर है, तो आप लोग इसे पढ़ेंगे, थोड़ी मस्ती भी करेंगे, बातचीत भी होगी इसके बारे में। और हम लोग अब ये चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं। तो लेकिन अगर आप इस इतना इंटरेस्टिंग चीज़ अगर जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए बच्चों, अब हम चैप्टर पढ़ना शुरू करते हैं, The Tiny Teacher. Name the smallest insect you have seen and the wisest. Is it the fly? No, it is not. Is it the mosquito? No, not the mosquito. Then it must be the worm? No, none of these. It is the ant, the commonest, the smallest, but the wisest insect. The story of an ant's life sounds almost untrue, but people have kept ants as pets and have watched their daily behavior closely. So we know a number of facts about this teeny, hardworking and intelligent creature.
तो सबसे छोटा और समझदार इंसेक्ट का नाम बताइए जिसे आपने देखा है। क्या वह मक्खी है? नहीं, वह नहीं है। तो क्या वह मच्छर है? नहीं, मच्छर भी नहीं। तो वह वॉर्म तो ज़रूर होगा? नहीं, इनमें से एक भी नहीं। वह एक चींटी है, छोटी सी चींटी, सबसे कॉमन, छोटा और समझदार इंसेक्ट्स। एंट का सुना हुआ लाइफ स्टोरी ऑलमोस्ट झूठा ही है, लेकिन लोग पेट्स की तरह चींटियों को रखते हैं और उसके रोज़ाना के बिहेवियर को देखते हैं। इसलिए हमें उस टीनी हार्डवर्किंग और इंटेलिजेंट क्रीचर के बारे में काफ़ी फैक्ट्स पता है। तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, an ant uses its feelers और antennas to talk to other ants by passing messages through them. Watch a row of ants moving up or down the wall. Each ant greets all the other coming from the opposite direction by touching their feelers. तो अब देखिए कि एक चींटी अपने फीलर्स या एंटीना की मदद से एक दूसरे से बात करते हैं। तो आपने एंट्स के आगे छोटी-छोटी मूछें ज़रूर देखी होगी, उसे ही फीलर्स कहते हैं। एक चींटी का पूरा रो जो वॉल पर ऊपर नीचे करके चढ़ रहा हो, एक एंट्स दूसरे एंट्स को अपोजिट साइड से आते हैं और उसके फीलर्स टच करके उसको ग्रीट करते हैं। तो आप देख रहे हैं इस एंट्स को, ये देखिए, ये आप ये दो एंट्स देख रहे हैं, इसमें ही ये वाला जो है, ये दोनों इस तरह से, ये दो फीलर्स एंटीना जिसे बोलते हैं, ये दोनों टच करके इस तरह से एक दूसरे से बातें करते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। There are many kinds of ants. The commonest among them are the black or red ones. We have seen them since we were children, but have not paid enough attention to them. Where do they live? In their comfortable homes called nests or ant hills. Each has hundreds of little rooms and passes. In some of these rooms, the queen ant lays eggs. Others are nurseries for the young ones called grubs. Workers have their Reserved quarters. They spend most of their time searching for food. Some rooms serve as storehouses for this food. Soldiers have separated separate barracks. No worker has ever tried to live in a soldier's house. No soldiers has ever gone out searching for food. No worker or soldiers or cleaners has ever harmed a grubs. So you see, an ant's life is very peaceful. Each does its share of work intelligently and bravely and never fights with other members of the groups. तो अब देखिए क्या होता है कि बहुत तरह के चींटी होते हैं। सबसे कॉमन ब्लैक और रेड कलर के होते हैं, जिन्हें हम बचपन से ही देख रहे हैं, लेकिन उन पे कभी ध्यान नहीं दिया। वो कहाँ रहते हैं? वह अपने आरामदायक घर, जिन्हें हम नेस्ट या एंट हिल्स कहते हैं। एक में सौ रूम और रास्ते होते हैं। इनमें से कुछ रूम्स से क्वीन एंट अंडे देती है और दूसरे सब नर्सरीज होते हैं उन छोटे बच्चों के लिए, जिससे हम ग्रब्स कहते हैं, यानी कि चींटी के बच्चे को हम ग्रब्स कहेंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए कि वर्कर्स के पास उनका अपना क्वार्टर्स होता है। वह अपना ज़्यादातर समय खाना सर्च करने में बिताते हैं। कुछ रूम्स फूड के लिए स्टोर हाउस बना बनते हैं। सोल्जर्स के पास अपना बैरक होता है। कभी किसी वर्कर्स ने सोल्जर्स के हाउस में रहने की कोशिश नहीं की। कभी किसी सोल्जर्स खाना सर्च करने के लिए बाहर नहीं गए। ना किसी वर्कर ने या सोल्जर्स ने या क्लीनर ने गर्ब्स को हार्म नहीं किया। तो आप देख सकते हैं कि एक एंट का लाइफ कितना पीसफुल होता है, शांति भरा होता है। सब अपना काम समझदारी और बहादुरी से करते हैं और कभी ग्रुप के दूसरे मेंबर्स के साथ फाइट भी नहीं करते हैं। देखिए अब है the story of an ants. The story of an ant's life sound almost untrue. The utilized phrase means. तो देखिए वन में है हाईली exaggerated, दूसरे में है too remarkable to be true, third में है नॉट बेस्ड ऑन फैक्ट्स। तो आपका ये फर्स्ट नंबर का होगा हाईली एग्जैजरेटेड। उसके बाद है दूसरे में कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस, आपको इस सेंटेंस को पूरा करना है। An ant is the smallest, commonest and wisest insect in the ground that we have seen. अब है दूसरा, we know a number of facts about an ant's life because we see carefully at ants in our house daily, we observe it activities. अब देखिए थर्ड में है in what, in what ways is an ant's life peaceful. तो आंसर है कि they do their own work, they did not disturb each other, in these ways their life is peaceful. तो अब देखिए the queen is the mother of the entire population of the colony. It lives for about 15 years. It has a pair of wings but bites them off after its wedding fight. This fight takes this, uh, but bites them off after, uh, its wedding flight. This flight takes place on a hot summer day. The queen leaves the nest and goes out to meet a male ant or drone high up in the air. On its return to earth, it gets rid of its wing and then does nothing but lay eggs. तो अब देखिए कि क्वीन पूरे एक कॉलोनी की पॉपुलेशन की मदर होती है। वह 15 साल जिंदा रह सकती है। उसके पास विंग्स का एक पेयर होता है, लेकिन, लेकिन जब वह वेडिंग फ्लाइट से आती है तो वह अपने पंख काट लेती है। यह फ्लाइट समर के गर्म दिन के दिन होता है। क्वीन नेस्ट को छोड़कर आसमान में मेल एंट या नर मधुमक्खी से मिलने जाती है। जब वह वापस धरती पर आती है तो वह अपने पंख काट लेती है और कुछ नहीं करती सिवाय अंडे देने की। एक eggs hatched, egg hatch and grubs come out. Soldiers guard them. Workers feed and clean them and also carry them about daily for airing, exercise and sunshine. 2 or 3 weeks Later, grubs become cocoons and lie without food or activity for 3 weeks more. Then the cocoons break and perfect ant appear. Now it's time for teaching and training. New ants learn their duties from old ants as workers, soldiers, builders, cleaners, etc. After a few weeks training, the small ants are ready to go out into the big world of works. तो अब देखिए कि अंडे फूटते हैं, अंडे फूटते हैं और उनसे, उनमें से गर्व्स बाहर आते हैं। सोल्जर्स उनकी रक्षा करते हैं, वर्कर्स उन्हें खाना खिलाते हैं और उन्हें साफ करते हैं और वो उन्हें रोज़ाना के एयरिंग, एक्सरसाइज और सनशाइन के लिए ले जाते हैं। सनशाइन के लिए ले जाते हैं। दो या तीन हफ्ते बाद गर्व्स कफून, ककून बन जाते हैं और बिना खाए और बिना हिले डुले तीन हफ्ते तक पड़े रहते हैं। फिर ककून्स टूट जाते हैं और परफेक्ट एंट बाहर आती है। अब यह ट्रेनिंग और टीचिंग का समय है। नए एंट्स ओल्ड एंट से वर्कर्स, सोल्जर्स, बिल्डर्स जैसे ड्यूटीज़ सीखते हैं। ट्रेनिंग के कुछ हफ्ते बाद छोटी एंट्स बाहर जाने के लिए रेडी रहते हैं उस बड़े से दुनिया में काम करने के लिए। अब देखिए, an ant hills is a home not only for ants but also for some other creatures, beetles, lesser breeds of ants and the green fly. Why do ants want these alien creatures to live in their nest? For several reasons. Some give off smell pleasant to the ants' senses. Other give sweet juice and some are just pets or playthings like cats and dogs to human beings. The green fly is the ant's cow. The ants train it to give honeydew like milk with a touch of their antenna. They milk it just as we milk the cow. तो देखिए कि एक एंट हिल सिर्फ एंट का घर नहीं होता, बल्कि यहाँ beetles, lesser breeds of ants और ग्रीन फ्लाई जैसे इंसेक्ट्स भी यहाँ रहते हैं। एंट्स को इन एलियन क्रिएचर्स का क्या काम, या एंट्स इन्हें अपने नेस्ट में क्यों रखते हैं? इन रीजन्स के कारण, जैसे कुछ तो एंट्स के सेंसेस को अच्छा स्मेल देता है, और दूसरे उन्हें स्वीट जूस देते हैं और कुछ को तो अपने पेट बनाते हैं, जैसे इंसान डॉग और कैट को बनाते हैं। ग्रीन फ्लाई एंट का, एंट्स का काव है। एंट्स इन्हें ट्रेन करते हैं कि वो उन्हें हनी ड्यू दे, जैसे एक तरह से मिल्क। वो अपने एंटीना की मदद से हनी ड्यू को टच करती है। वह उनसे ऐसे ही मिल्क निकालते हैं जैसे हम काव से निकालते हैं। Have human learn have humans learn as much as ants have? Perhaps they have, but they have not put their learning to good use. They may still learn a few things from this Tiny Teacher. Hard work, sense of duty and discipline, cleanliness, care for the young ones, and above all a firm loyalty to the land where they live. अब देखिए कि क्या इंसान ने चींटियों से जितना सीखा है, शायद हाँ, क्या इंसान ने चींटियों से जितना सीखा है, तो आप बोलेंगे शायद हाँ, लेकिन वो अपने लर्निंग का गुड यूज़ नहीं करते। वो टीनी टीचर से काफ़ी चीज़ सीख सकते हैं, जैसे hand work, hard working, sense of duty and discipline, cleanliness, care for the young ones और ऊपर जो सब है जिस लैंड पर वह रहते हैं उसके प्रति दृढ़ निष्ठा। तो बच्चों आपने देखा कि चींटियाँ जो होती है कितने हार्ड वर्किंग होती है, वो अपने बच्चों का कि, किस तरह से वो ख्याल रखती है, ध्यान रखती है और कितनी डिसिप्लिन होती है और कितनी कितनी अच्छी होती है, उसमें कितना दृढ़ निष्ठा होता है। तो इस तरह से आपने इसमें बहुत सारा चीज़ पढ़ा। तो अब आप बताइए कि आपको कैसा लगा पढ़ाई करके, इस चैप्टर को पढ़ के। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो बच्चों अब मैं इसके question answer आपको अगले वीडियो में बताऊंगी और मैं इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.